हेलो, तो आ गए हैं हम आपके साथ फिर से एक बार एक नए वीडियो के साथ। और बच्चों, इसमें हम पढ़ने वाले हैं reproduction के बारे में। और reproduction हम किसके बारे में पढ़ने वाले हैं? तो लोअर एंड हायर प्लांट्स के बारे में पढ़ने वाले हैं। तो सबसे पहले समझेंगे कि ये हायर एंड लोअर प्लांट्स होता क्या है। तो अगर हम देखें reproduction के बेस पे तो एंजियोस्पर्म हमारा हायर प्लांट्स है, क्योंकि इसमें क्या है, फ्लावरिंग पार्ट्स है, रिप्रोडक्टिव पार्ट्स है। तो <clears throat> इस वीडियो में हम इंक्लूड करेंगे कि reproduction का मीनिंग क्या होता है, ये प्रोसेस कैसे होता है, एंड then उसके साथ साथ इसके जो टाइप्स हैं उसके बारे में भी हम थोड़ा सा डिस्कस ज़रूर करेंगे। तो बच्चों, reproduction का मीन्स क्या होता है? reproduction का मतलब होता है production of new one, production of new one. जैसे यहाँ पे कोई ओल्ड वन है, ठीक है, अब इससे क्या होगा, एक न्यू वन फॉर्म होगा, यानी उसका जो है वो बेबी फॉर्म होगा। इसी प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं, reproduction बोलेंगे। लेकिन ध्यान दीजिए कि जब हम बात करते हैं किसी ह्यूमन बीइंग की, तो वहाँ पे आपको पता होगा कि इसके लिए दो पेरेंट्स की नीड होती है, ठीक है। लेकिन अगर हम बात करते हैं प्लांट्स की या फिर अदर लोअर ऑर्गेनिजम्स की, तो ऐसा ज़रूरी नहीं है कि वहाँ पे दो ऑर्गेनिजम्स होना ही चाहिए। तो वो एक सिंगल पेरेंट से भी ऑफस्प्रिंग क्या कर सकते हैं, फॉर्म कर सकते हैं। तो सिंपल शब्दों में re means again and production means making, that means production of again and again. तो प्लांट्स है तो प्लांट खुद के जैसा क्या रिप्रोड्यूस करेगा, प्लांट रिप्रोड्यूस करेगा। या कोई मन एनिमल है वो खुद के जैसे क्या रिप्रोड्यूस करेगा, न्यू वन को जन्म देगा, न्यू वन का बर्थ होगा। That means production of new one. Reproduction का मीनिंग क्या होगा, प्रोडक्शन ऑफ न्यू वन। तो ये आपको याद रखना है। देन उसके बाद यहाँ पे आपको एक एनिमेशन दिखेगा जिसमें आप देखोगे कि एक जो है यहाँ पे कार्टून है और वो कार्टून का ऐसे एक से दो हो रहा है। दैट मीन्स कि ये एक सेल साइकिल है, सेल डिवीजन के बारे में आपको बता रहा है। एंड दैट मीन्स कि एक सेल से दो सेल बन रहा है। तो reproduction में सबसे इम्पोर्टेंट थिंग तो यही है कि एक ऑर्गेनिज्म से दो ऑर्गेनिज्म फॉर्म होना। Reproduction is an essential process as it lead to continuation of species as well as its maintain the continuity of life. तो reproduction इसेंशियल है। क्यों इसेंशियल है reproduction? क्योंकि अगर आज हम ह्यूमन बीइंग हैं और आज से हमने reproduction बंद कर दिया, reproduction बंद कर दिया, तो आने वाले पचास साठ साल सौ साल में क्या हो जाएगा, हमारा जो अर्थ है इस पे कोई भी इंसान नहीं रहेगा। क्यों नहीं रहेगा? क्योंकि reproduction नहीं करेंगे तो हम नए ऑफस्प्रिंग फॉर्म नहीं करेंगे, नया बेबी नहीं होगा और हमारी जो कम्युनिटी की कंटिन्यूटी है इस अर्थ पे वो क्या हो जाएंगी, ख़त्म हो जाएंगी। Reproduction इसमें जो मेथड्स होते हैं वो हर एक ऑर्गेनिजम्स के क्या होते हैं, डिफरेंट होते हैं। Each organisms has its own particular method of reproduction. Different different organisms के डिफरेंट डिफरेंट मेथड ऑफ क्या होता है, reproduction होते हैं। एंड जनरली जो भी मेथड्स है इस वीडियो में हम कंक्लूड करने वाले हैं उसको। जैसे पहला है असेक्सुअल, यानी अपोजिट टू सेक्सुअल। तो ये आपके सामने जो एनिमेशन दिख रहा होगा इसमें आप देखोगे कि कोई भी ऑर्गेनिजम्स है वो ऑर्गेनिज्म खुद को क्या कर रहा है, डिवाइड कर रहा है। खुद को क्या कर रहा है, डिवाइड कर रहा है। जैसे ये माइक्रो ऑर्गेनिजम्स है, एक ऑर्गेनिज्म से क्या हो गया, दो ऑर्गेनिजम्स फॉर्म हो गया। तो यहाँ पे आप क्या देख रहे हो कि किसी भी दूसरे पेरेंट्स का इन्वॉल्वमेंट नहीं है। जैसे मान के चलिए कि ये प्लांट्स है, ये इसका वेजिटेटिव पार्ट्स है, और मैंने यहाँ से क्या किया, इस पार्ट को कट कर दिया और यहाँ पे इसको लगा दिया। कुछ दिन के बाद इसमें रूट आ जाएँगे, इसमें कुछ दिन के बाद लीव्स आ जाएँगे। तो यहाँ पे हम आप क्या देख सकते हो कि मैंने दो पेरेंट्स का यूज नहीं किया है, यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ क्या है, एक ही पेरेंट्स का यूज हो रहा है। तो इस टाइप के reproduction को हम क्या बोलते हैं, असेक्सुअल, क्योंकि इसमें कोई भी सेक्स ऑर्गन जो है इन्वॉल्व नहीं है। यहाँ पे आपको एनिमेशन में दिख रहा होगा कि किस तरह से एक यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म जो है खुद को डिवाइड करके दो ऑर्गेनिजम्स फॉर्म कर रहा है। एंड देन सेकेंड होता है सेक्सुअल reproduction. तो सेक्सुअल reproduction में आप देखोगे यहाँ पे कि यहाँ पे आपको ये 23 वाला जो है क्रोमोसोम वाला दिखेगा, स्पर्म सेल और एग सेल, ठीक है, और इन दोनों का फ्यूजन हो गया और यहाँ पे क्या बन गया, जाइगोट बन गया। तो ये होता है सेक्सुअल reproduction. देन हम पढ़ने वाले हैं बच्चों असेक्सुअल reproduction के बारे में। तो यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ कितने पेरेंट्स इन्वॉल्व होते हैं, एक पेरेंट्स इन्वॉल्व होते हैं, और यहाँ पे किसी भी तरह का कोई भी गैमीट्स या सेक्स सेल का फ्यूज़न नहीं होता। जैसे आपने प्लांट में पढ़ते हो पोलन ग्रेन्स और एग सेल, जैसे हम एनिमल्स में पढ़ते हैं स्पर्म सेल और एग सेल, ऐसा कुछ भी फ्यूज़न नहीं होगा। देन यहाँ पे जो ऑफस्प्रिंग फॉर्म होंगे वो कैसे रहेंगे, तो ये जेनेटिकली आइडेंटिकल रहेंगे। क्यों आइडेंटिकल रहेंगे? जैसे आपको पता होगा आपने किसी प्लांट का रोज़ का स्टेम लाया और उसको आपने क्या कर दिया, लगा दिया। अब इसमें जो फ्लावर आएँगे, इसमें जो फ्लावर रहेंगे वो कैसे रहेंगे, जैसे उनके पेरेंट्स थे एज इट इज ही रहेंगे, दैट मीन्स आइडेंटिकल रहेंगे। तो ये आपको पता होना चाहिए कि असेक्सुअली जो reproduction होगा उससे जो फॉर्म होंगे ऑफस्प्रिंग वो कैसे रहेंगे, जेनेटिकली आइडेंटिकल रहेंगे, मोर्फोलॉजिकली आइडेंटिकल रहेंगे। यहाँ पे आपको फोटोग्राफ दिख रहा होगा जिसमें ब्लेड के हेल्प से एक पार्ट को कट किया गया, उसे नए गमले में लगाया गया और as it is same plant जो है वहाँ से फॉर्म हो गया।
क्योंकि असेक्सुअल reproduction में सिर्फ एक पेरेंट इन्वॉल्व होते हैं, इसीलिए इसे यूनिपेरेंटल reproduction भी बोला जाता है। क्योंकि यहाँ पे किसी भी तरह का दूसरा पेरेंट्स का इन्वॉल्वमेंट नहीं है, इसीलिए जो पैदा होने वाले ऑफस्प्रिंग है, जन्म लेने वाले बच्चे हैं, वो मॉर्फोलॉजिकली और जेनेटिकली क्या रहेंगे, आइडेंटिकल रहेंगे, और इसीलिए हम इसको क्या बोलते हैं, क्लोन बोलते हैं। यहाँ पे आपको दिख रहा होगा एक एग्जांपल बाइनरी फिजन का दे दिया है, जिसमें ईस्ट डिवाइड होके दो इक्वल डॉटर सेल में फॉर्म हो रहे हैं और दोनों जो है अपने पेरेंट के जैसा सिमिलर कैरेक्टर शो करते हैं। तो ये हो गया short introduction of asexual reproduction. अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए हम पढ़ेंगे सेक्सुअल reproduction के बारे में। सेक्सुअल reproduction में दो पेरेंट्स इन्वॉल्व होते हैं और इसीलिए इसे हम क्या बोलते हैं, बाय पेरेंटल टाइप ऑफ reproduction. जैसे यहाँ पे अगर मैं बात करूँगा कि यहाँ पे हम प्लांट्स का एग्जाम्पल ले रहे हैं तो ये फ्लावर्स, यहाँ पे हम फ्लावर्स लेंगे एंड, uh, फ्लावर्स में जो है हम क्या करेंगे, यहाँ पे देखिए ये हो गया इसका पेटल्स और यहाँ पे हम ड्रॉ कर लेंगे उसमें स्टिग्मा, ओके, और ये स्टाइल और ये ओवरी, ठीक है। तो ये क्या हो गया, फीमेल फ्लावर। हो सकता है उसी फ्लावर पे आपको मेल पार्ट भी मिल जाए, एंथर भी मिल जाए, ठीक है। तो यहाँ पे हो सकता है कि प्लांट्स में कभी-कभी सिंगल जो प्लांट्स होते हैं ना, वो आपको क्या दिखाए, सेक्सुअल reproduction दिखाए। इसलिए मैंने आपको ये डायग्राम यहाँ ड्रॉ करके बताया, क्योंकि एक्सेप्शनल हो सकता है कि एक ही प्लांट पे दोनों रिप्रोडक्टिव पार्ट हो, हो सकता है ऐसा एक ही फ्लावर में दोनों रिप्रोडक्टिव पार्ट हो, तब आप कंफ्यूजन में आ जाओगे कि सर ने तो बोला था कि टू पेरेंट्स आर इन्वॉल्व, लेकिन यहाँ तो एक ही दिख रहा है, तो ये एक्सेप्शनल केस है। लेकिन बाकी जितने भी ऑर्गेनिजम्स है उसमें आपको क्या दिखेगा, दो अलग-अलग जो है पेरेंट्स क्या रहेंगे, इन्वॉल्व रहेंगे। लेकिन कोई बात नहीं है, हर एक कैरेक्टर जो है हर जगह सूटेबल नहीं होता है, बट जनरली अगर देखा जाए सेक्सुअल reproduction में टू पेरेंट्स जो है, यानी दो पेरेंट्स जो है वो क्या रहते हैं, पार्टिसिपेट करते हैं। सबसे मेन चीज़ कि sexual reproduction means fusion and fertilization of gametes, ये याद रखना है आपको। यहाँ जो ऑफस्प्रिंग बनेंगे वो जेनेटिकली एंड मॉर्फोलॉजिकली क्या होते हैं, अनआइडेंटिकल रहते हैं, यानी सिमिलर नहीं रहेंगे। इसीलिए तो हम और आप में इतना वेरिएशन है, हम और आप हमारे पेरेंट्स से बिल्कुल भी एक समान मिलते हैं क्या, नहीं मिलते हैं। अगर हम बात करते हैं प्लांट्स में, तो प्लांट्स के लाइफ में दो स्टेज आता है, जुवेनाइल फेज जिसको ग्रोथ फेज बोला जाता है, इसमें प्लांट का लीफ, स्टेम ये सब ग्रो होते हैं, एंड उसके बाद आता है reproductive phase, that is the flowering phase. Flowering phase आ गया, यानी यहाँ से रिप्रोडक्टिव फेज जो है प्लांट का स्टार्ट हो जाता है। देन फ्लावर क्या है, तो फ्लावर एक स्पेशलाइज्ड टाइप का रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर है जो क्या करता है, सेक्सुअल reproduction में हेल्प करता है, क्योंकि जितने भी सेक्स ऑर्गन है, male sex organ, female sex organ जो भी है वो कहाँ पे प्रेजेंट है, तो वो फ्लावर्स के पास प्रेजेंट रहता है। यहाँ पे एक एनिमेशन दिख रहा होगा, स्टिग्मा दिख रहा है, उसके ऊपर पोलन ग्रेन जर्मिनेट हो रहा है, स्टाइल्स होते हुए पोलन ट्यूब कहाँ गया, ओवरी में। ओवरी में जाने के बाद ये एम्ब्रायो सैक में इंटर हो गया एग में। ओके, तो ये सब जो प्रोसेस है ये हम डिटेल में पढ़ने वाले हैं और इससे अच्छे अच्छे एनिमेशंस के साथ। ओके, तो फंक्शन क्या है फिर फ्लावर का, तो फंक्शन क्या है, ये प्रोड्यूस करता है हैप्लॉइड गैमीट्स। देख रहे हो एंथर से पोलन ग्रेन्स आ गया स्टिग्मा पे, तो ये जो पोलन ग्रेन्स है ये गैमीटोफाइट है, उसके अंदर में ये दो गैमीट्स है, ये देखिए दो गैमीट्स इंटर हुआ, तो पोलन ग्रेन्स क्या है, गैमीटोफाइट है, उसके अंदर गैमीट्स रहता है। और दूसरा जो है ये जो आपको ये ओवरी दिख रहा है, ओवरी में ओव्यूल, और ओव्यूल में ये देखिए लार्ज वाला फीमेल गैमीट्स दिखा एक से, तो ये गैमीट्स बनाने के लिए जो है फ्लावर क्या होते हैं, रिस्पॉन्सिबल होते हैं। इनमें दो मेन स्टेप होता है, एक तो गैमीटोजेनेसिस और दूसरा फर्टिलाइजेशन। तो यहाँ पे गैमीटोजेनेसिस को मैंने आपको बता दिया, फॉर्मेशन ऑफ गैमीट्स, और दूसरा स्टेप क्या है, तो fusion of compatible gametes. Compatible क्यों आया है कि अगर हिबिस्कस का फ्लावर है तो हिबिस्कस को ही पॉलिनेट करेगा, जाके रोज को नहीं कर सकता वो, है ना। तो compatible gametes, male and female gametes, क्या उसका मीनिंग हो गया, मेल एंड फीमेल गैमीट्स दोनों फ्यूज हो जाएंगे, दोनों हैप्लॉइड गैमीट्स फ्यूज होके डिप्लॉइड बन जाएंगे, दैट इज द जाइगोट बन जाएंगे। जैसे देखिए यहाँ पे ये एक रहेगा एन, यानी हैप्लॉइड है गैमीट्स, दूसरा हैप्लॉइड गैमीट्स, इन दोनों का फ्यूजन हो गया, ये दोनों क्या बना लेंगे, two N, that is the zygote. तो ये आपको याद रखना है। देन यहाँ पे आपको गैमीट्स दिख रहा होगा, गैमीट्स किस तरह से इंसर्ट हो रहा है एम्ब्रायो सैक में, ये पोलन ट्यूब इलोंगेट होते हुए जाएगा एम्ब्रायो सैक में, यहाँ पे अब उसको पेनिट्रेट करेगा और ये एम्ब्रायो सैक में इंटर हो चुका है और ये दो मेल गैमीट्स यहाँ पे छोड़ देगा। तो नेक्स्ट वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं difference between sexual and asexual reproduction के बारे में। तो आप इस चैनल में हमारे साथ जुड़े रहिए और अच्छे-अच्छे एनिमेटेड लेक्चर के साथ, जो कि सीधे-सीधी बात है कि पढ़ना है और वो भी हंसते हुए पढ़ना है, ठीक है। चलिए यहाँ पे हम बाय बाय बोलेंगे आपको, मिलेंगे फिर से एक बार नए वीडियो के साथ। जहाँ भी रहे सुरक्षित रहें और हंसते हुए रहें। जय हिंद।